जय माता दी। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर सी कहानी शेयर करने जा रही हूँ। कहानी इस प्रकार है। एक राजा ने यह ऐलान करवा दिया कि कल सुबह जब मेरे महल का दरवाज़ा खोला जाएगा, तब जिस शख्स ने जिस महल में जिस चीज़ को भी हाथ लगा दिया, वह चीज़ उसकी हो जाएगी। इस ऐलान को सुनकर सब लोग आपस में बातचीत करने लगे कि मैं तो सबसे कीमती चीज़ को हाथ लगाऊंगा। कुछ लोग कहने लगे, मैं तो सोने को हाथ लगाऊंगा। कुछ लोग चांदी को, कुछ लोग कीमती जेवरात को, कुछ लोग घोड़ों को, कुछ लोग हाथी को, कुछ लोग दुधारू गायों को हाथ लगाने की बात कर रहे थे। जब सुबह महल का मुख्य दरवाज़ा खुला और सब लोग अपनी अपनी मनपसंद चीज़ों के लिए दौड़ने लगे, सबको इस बात की जल्दी थी कि मैं पहले अपनी मनपसंद चीज़ को हाथ लगा दूंगा ताकि वह चीज़ मेरी हो जाएगी। राजा अपनी जगह पर बैठा सबको देख रहा था और अपने आसपास हो रही भागम भाग को देखकर मुस्कुरा रहा था। उसी समय भीड़ में से एक शख्स राजा की तरफ बढ़ने लगा और धीरे धीरे चलता हुआ राजा के पास पहुंचकर उसने राजा को छू दिया। राजा को हाथ लगाते ही राजा उसका हो गया और राजा की हर चीज़ भी उसकी हो गई। जिस तरह राजा ने उन लोगों को मौका दिया और उन लोगों ने गलतियां की, ठीक इसी तरह सारी दुनिया का मालिक भी हम सबको हर रोज़ मौका देता है, लेकिन अफसोस हम लोग भी हर रोज़ गलतियां करते हैं। हम प्रभु को पाने की बजाय उस परमपिता की बनाई हुई दुनिया की चीज़ों की कामना करते हैं, लेकिन कभी भी हम लोग इस बात पर गौर नहीं करते कि क्यों ना दुनिया के बनाने वाले प्रभु को ही पा लिया जाए, क्योंकि अगर प्रभु हमारे हो गए तो उनकी बनाई हुई हर चीज़ भी हमारी हो जाएगी। और इस प्रकार हमारी ये बहुत ही सुंदर सी कहानी समाप्त हुई।